अबैद निकासी मामले की जांचकर ने बंगलवार को पहुँचे बैंक अधिकारी ने उक्त बैंक साखा के कर्मियों से गहन पूचताच की जबकि पिरित महिला का आरोप है कि जांच अधिकारी ने महिला से कुछ भी बयान नहीं लिया हलाकि जांच की पूर्फ सुचना महिला को दे दी गई थी और जांच के दोरान बैंक में महिला को उपस्तित रहने को कहा गया था जब जांच अधिकारी वहां पहुँचे तो महिला सभी काज़ात लेकर उपस्तित हो गई इस दोरान जांच अधिकारी ने उक्त साखा के बैंक करिमियों से करीब एक घंटे तक बंद चेंबर में बादचीत की और उसके बाद जाने लगे पत्रकारों ने जब जांच अधिकारी से जांच के बारे में पूछा तो उन्होंने कुछ भी बताने से इनका कर दिया साब तोर पर इनकार करते हुए उन्होंने पत्रकारों से कहा कि हम किसी मामले की जांच करने नहीं आये हैं बस ऐसे ही आये हैं भरहाल अधिकारी जांच करने आये थे इसकी जानकारी पिरित महिला को दीती गई थी महिला ने जाच अधिकारी पर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने मुझसे कुछ भी नहीं पूछा है जाच के नाम पल बस केवल खाना पुरी करके चले गए हैं गौरतला भेकी विसौल गाउं की महिला फाजिमा खातुन ने संबंदित विभाग वा बैंक अधिकारियों को पत्र भेज कर अपने खाते से अबैद निकासी का आरोप साखा के कैसियर पर लगाई थी जबकि महिला के पती विदेश रहते थे उस दौरान बैंक साखा के कैसियर उसके घर जाकर कभी केवाई सी तो कभी आधार लिंक तो कभी अन्य बहाना बना कर बार बार अंगुठा निसान लेते रहे और उस दर्मियान उसके खाते से कई बार अबैद निकासी कर लिगई महिला पर ही लिखी नहीं है इसलिए उसे इस बात का पता नहीं चल पाया तब उसके पती विदेश से आये और एस्टेट्मन निकालबा कर इसकी सिकायत बरिये अधिकाईयों को भेजा बताया जा रहा है कि जब सिकाय थी तो उसके खाते में किसी ने गुपत रूप से 50,000 पर भी जमा कर दिये बहराल महिला को अब भी न्याय का इंतजार है फोटो काती दिया ले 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 लेधी दुलाख रूपिया बस अथवे चल बे ख़ड़ी है अना जान्त कना पकाना पूर्थी के लग भी तुसाँ अधूठ फूर्ब लग भग आई ठम बैंक के कैसियर पभ यहां के जानकारी के बिना आहां के काउंट से पैसा निकाइल ले ले लाग। मदूबनी न्यूस को देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूलें